नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में आप एक भर्ती के लेटेस्ट नोटिफिकेशन के बारे में जानेंगे। और ये जो भर्ती का लेटेस्ट नोटिफिकेशन है ये Cantonment Board Kasauli हिमाचल प्रदेश के द्वारा जारी किया गया है। अ, कसौली Cantonment Board जो कि हिमाचल में स्थित है, डिस्ट्रिक्ट सोलन में ये स्थित है हिमाचल प्रदेश के। और कसौली Cantonment Board के द्वारा ऑफलाइन एप्लीकेशंस इनवाइट की गई हैं विभिन्न प्रकार की पोस्टों के लिए। और किस प्रकार से आपने अप्लाई करना है, क्या-क्या आपने डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, कौन-कौन सी कैटेगरी की यह वैकेंसी है, वो सारी जानकारी जानने के लिए आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और आगे की वीडियो पर आप लगातार बने रहें ताकि आपको डिटेल में इस एडवर्टाइजमेंट के बारे में मालूम पड़ जाए। केवल और केवल इस भर्ती के लिए आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन ही अपना फार्म जमा करवाना होगा। अपना ऑफलाइन एप्लीकेशन फार्म आपने cantonment board Kasauli, cantonment board Kasauli district Solan Himachal Pradesh के कार्यालय में 15 जनवरी 2023 से पहले पहले आपको जमा करवाना होगा। यहाँ डेट बताई गई है जमा करवाने की, जो आखिरी तारीख है 15 जनवरी 2023। और जो सबसे पहली पोस्ट है उसको एक बार आप देख लें। सबसे पहली जो पोस्ट है वो है क्लर्क की। क्लर्क की जो एक ही वैकेंसी है अनरिजर्व के लिए है। फायरमैन में एक वैकेंसी है अनरिजर्व के लिए। बैरियर गार्ड में एक वैकेंसी है ओबीसी के लिए। लैब टेक्नीशियन की एक वैकेंसी है अनरिजर्व के लिए। चौकीदार में भी यहाँ एक वैकेंसी है। और अब बात करते हैं इन सभी पदों के पाँचों के पाँच पदों की क्वालिफिकेशन के बारे में। क्लर्क की जो क्वालिफिकेशन है 10+2 एग्जामिनेशन आपने किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से आपने पास कर रखा होना चाहिए। और आप 10+2 के साथ साथ आपकी 30 शब्द प्रति मिनट आपकी इंग्लिश में टाइपिंग स्पीड या हिंदी में आपकी 25 वर्ड पर मिनट आपकी हिंदी टाइपराइटर या कंप्यूटर के ऊपर आपकी टाइपिंग स्पीड का टेस्ट लिया जाएगा। और उसके अलावा आपके पास processing computer, word processing computer में भी आपकी नॉलेज होनी चाहिए, तभी आप क्लर्क के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फायरमैन के लिए क्वालिफिकेशन की बात करें 10+2 इसकी क्वालिफिकेशन है। और आपके पास होमगार्ड का मेंबर होना चाहिए और आपके पास qualified basic training home guard की आपके पास होगी, तभी आप फायरमैन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और फायरमैन के लिए जो फिजिकल स्टैंडर्ड है उसकी एक बार आप बात आप नोट कर लें। एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। चेस्ट की बात करें 80 सेंटीमीटर और फुलाकर 85 सेंटीमीटर आपकी चेस्ट होनी चाहिए। वेट बावन किलोग्राम, आई छः बाई छः आपकी आई, आई का विज़न होना चाहिए, आंखों की रोशनी का। और बैरियर गार्ड के लिए बात करें क्वालिफिकेशन, बैरियर गार्ड के लिए भी 12वीं कक्षा आपने किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से उत्तीर्ण कर रखी होनी चाहिए। और फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करें 165 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए, 79 सेंटीमीटर आपकी बिना फुलाई चेस्ट और फुलाकर 84 सेंटीमीटर आपकी चेस्ट होनी चाहिए। वोमेन के लिए भी कैंडिडेट, वोमेन कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। 150 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए, 74 सेंटीमीटर से लेकर 79 सेंटीमीटर आपका एक्सपेंशन के साथ आपका बैरियर गार्ड के लिए ये फिजिकल स्टैंडर्ड रहेगा। लैब टेक्नीशियन की जो क्वालिफिकेशन है वो एक बार आप नोट कर लें। प्लस टू साइंस के साथ साथ किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से आपने पास कर रखा होना चाहिए और साथ में आपका D M L T diploma in medical laboratory technology में डिप्लोमा होना चाहिए तो आप अप्लाई कर सकते हैं। या आपके पास B S C medical laboratory medical laboratory में बी एस सी होनी चाहिए और पैरामेडिकल काउंसिल से आपका रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। आखिरी पोस्ट है चौकीदार की। चौकीदार के लिए मिडिल स्टैंडर्ड आपने किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से पास कर रखा होना चाहिए, तभी आप चौकीदार के पद के लिए अप्लाई कर पाएंगे। और detail advertisement term and condition आपको कसौली Cantonment Board के जो ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot Kasauli dot cantt dot G O V dot I N, इसके ऊपर जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। और एप्लीकेशन फार्म भी आपको इसी वेबसाइट से मिल जाएगा या आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से भी डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हैं। आखिरी तारीख रहेगी इस एप्लीकेशन फार्म को जमा करवाने की 15 जनवरी 2023 और आपने जमा करवाना होगा cantonment board Kasauli, district Solan, Himachal Pradesh एक सात तीन दो जीरो चार के पते पर आपने 15 जनवरी 2023 तक अपना एप्लीकेशन फार्म जमा करवाना होगा। और जो रिमोट एरिया हैं, रिमोट एरिया के लिए जो आखिरी तारीख रहेगी वो इकतीस जनवरी 2023 रहेगी। बाकी अन्य एरिया के लिए जो है नॉर्मल जो Last Date रहेगी वो 15 जनवरी 2023 रहेगी। 15 जनवरी 2023 से पहले पहले ही आप अप्लाई कर सकते हैं। और सभी के लिए एक रिटर्न एग्जामिनेशन होगा, 100 मार्क्स का रिटर्न एग्जामिनेशन होगा यहाँ। और उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा, जैसे क्लर्क का टाइपिंग का टेस्ट होगा, फायरमैन का फिजिकल टेस्ट होगा और बैरियर गार्ड के लिए भी फिजिकल और स्किल टेस्ट होगा। इस प्रकार से आपका सिलेक्शन होगा। चौकीदार में आपका वाइवा वॉइस टेस्ट होगा और स्किल टेस्ट होगा। लेबोरेटरी टेक्नीशियन में भी आपका 100 मार्क्स का एक रिटर्न एग्जामिनेशन होगा। और मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो इंग्लिश रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं आयु सीमा की। इन सभी पदों के लिए 21 से 30 वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। और जो candidate S C, S T, O B C हैं उन्हें जो लेटेस्ट रूल्स होंगे भारत सरकार के उसके मुताबिक आपको छूट प्रदान की जाएगी। और अब बात करते हैं इस भर्ती के लिए आपको एप्लीकेशन फ़ीस कितनी पे करनी है। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें, अनरिजर्व कैटेगरी और ओबीसी के कैंडिडेट्स को पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस देनी पड़ेगी। जो एससी एसटी के कैंडिडेट हैं उन्हें तीन सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में पे करने पड़ेंगे। और फीस आपने डिमांड ड्राफ्ट बनवा कर भेजना होगा, एक डीडी आपको बनवाना होगा। डिमांड ड्राफ्ट के रूप में आपको डीडी बनवाना होगा। डीडी आपको chief executive officer cantonment board Kasauli की फेवर में आपने बनवाना होगा, जो कि पेबल एट कसौली होना चाहिए, एसबीआई कसौली में पेबल होना चाहिए। जो जनरल के कैंडिडेट हैं उन्हें पाँच सौ रुपये, ओबीसी के कैंडिडेट को भी पाँच सौ रुपये, एससी एसटी के कैंडिडेट को तीन सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में पे करने पड़ेंगे। और इसका एप्लीकेशन फार्म को डाउनलोड करने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाएं, वहां से आपको इस प्रकार का एक एप्लीकेशन फार्म डाउनलोड करके आपको मिल जाएगा। और इस एप्लीकेशन फॉर्मेट को भरकर आप अच्छे से तमाम दस्तावेज लगाकर ड्यूली सेल्फ अटेस्टेड सभी डॉक्यूमेंट्स को अटेस्ट करेंगे और फ़ोटो पेस्ट करके उसको भी अटेस्ट करेंगे, डिमांड ड्राफ्ट लगाएंगे और सारे दस्तावेज लगाकर आपने जो अपना एप्लीकेशन फार्म है chief executive officer cantonment board Kasauli Solan Himachal Pradesh के कार्यालय में 15 जनवरी 2023 से पहले पहले भेज देना है। इस प्रकार के लेटेस्ट भर्तियों के लेटेस्ट नोटिफिकेशन जानने के लिए आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करते रहें ताकि आपको भर्तियों के लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहें। धन्यवाद।